Good morning दोस्तों रज्यास चैनल में आप सबी का स्वागत है मैं आपकी दोस्त रज्या जैसा कि आप देख रहे हैं आज हम आपके लिए क्या लेकर क्या है तो आज हम आपके लिए लेकर क्या है Miracle aloe vera and saffron jill यानि कि aloe vera jill और आप ये भी जानते होंगे कि एलो बेरा जिल यानि कि किस चीज में काम आता है या हमारे स्कीन के लिए और हेयर के लिए तो बहुत ही ज्यादा फाइदे मन्द है तो आएके इस प्रोड़क्ट के बारे में मैं आपको रिव्यू दिखाना चाहती हूँ इसलिए मैं आपके सामने इसे लेकर आई हूँ तो जैसा कि मैंने नाम से ही बता दिया यह एक ब्यूटी प्रोड़क्ट है जो और यह प्रोड़क्ट प्रोवेदा कंपनी का है आप देख रहे हैं मल्टी परफस ब्यूटी ब्यूटी जिल फोर इसकीन यानि के बहुत तरह से हमारी खुबसूटी में यह हमारी मदद करती है पैराबीन, स्लीकॉन, मिनरल, ओयल, कलर, संथाटिक्स, और फ्रेग्रेंस इसमें यह सब नहीं है यह प्योर और फोर और इसकीन एंड हियर यानि के सभी तरह के बालों के लिए और सभी प्रकार के स्कीन के लिए यह बहुत अच्छा है इसका नेट वेट कितना है 125 ग्राम जैता कि यहां दिखा हुआ है 125 ग्राम अब हम चलते हैं इसका आप देख सकते हैं कि यहां यानि कहां कहां से इसे कहा गया है कि बिलकुल सही है आप देख सकते हैं बिलकुल ही सही है और ये इसका address दिया हुआ है और direction कैसे use करना है apply यानि कि इसे किस तरह से use करना है to the skin इसके बारे में आपको जानना है तो हमें comment करकर बताईएगा और इसका जो MRP है वो 250 रूपीज का है और आप जब ये लगाएंगे तो बहुत ही अच्छा लगेगा अब हम इसे खोल कर दिखाते हैं इसे इस तरह से नहीं पकड़ना है इस तरह से पकड़ना है और इस तरह से हम खोलेंगे ये देखे हैं अब मैं इसे use करके दिखाती ये देखिए जैसा कि आप सभी देख रहे हैं ये इस तरह का जिल निकलेगा ऐसे तो मिझे इस तीन पर भी लगाना है मैं लगा देती हूँ और बहुत ही अच्छा ठंडा ठंडा फील होता हलका हाँ और ये देखे मैं हाथ इस तरह से जेल हम हाथ में लगाएंगे तो हमारी इस स्कीन के लिए बहुत ही पाइदे महें ये लंबे समय तक नोस्टिराइजर रखेगा हमारी इस स्कीन को प्योर करेगा और मुझे सबसे अच्छा लगता है इसका यूज जब इसे यूज करो तो वाह कितना सॉफ्ट फील होता है शाइनिंग आज जाती है और आपको ये जानकर बहुत ही खुशी होगी कि ये आप भी यूज करके देखेंगे तो आपको भी बहुत ही अच्छा लगेगा तो दोस्तों हम फिर मिल में तक तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धंडेवा शुक्रिया